लखीमपूर खीरी में प्रात्मिक उद्धाले के प्रिंस्पल ने अपने ही स्कूल की टीचर को जूते से पीट दिया प्रिंस्पल ने टीचर के सर पे पांच जूते मारे टीचर का कसूर यह था कि वह दस मिनिट इस्कूल लेट आई थी इस बात पर गुस्पल ने पहले टीचर को गालियां दी फिर उसको पीटना शुरू कर दिया इस मामले में बेसिक सिख्षा अधिकारी लक्षमी काज पांडे ने प्रिंस्पल अजीत कुमार को निलंबित कर दिया है वहीं खीरी के इस्पेक्टर प्रमोत कुमार ने कहा है कि प्रिंस्पल और टीचर दोनों को थाने लाया गया है अभी किसी ने भी तैरीर नहीं दी है अगर कोई शिकायत आती है तो केस दर्ज किया जाएगा घटना का पूरा वीडियो सामने आया है इसमें देखा जा सकता है कि प्रिंस्पल अजीत कुमार पहले सिक्षामित्र सीमा को गालिया दे रहे हैं जब वो इसका विरोत करती हैं अजीत सीमा को जूता उतार कर मारने लगते हैं पास में ही खड़े दूसरे टीचर उनको रोकते हैं लेकिन उसके बाद भी वो नहीं रुकते हैं सिक्षामित्र सीमा भी अपने बचाब में हमला कर देती हैं सिक्षामित्र और प्रिंस्पल के बीच चल रही इस मारपीट को बच्चों ने भी देखा पूरी घटना विकास कंछेत प्रात्मिक विद्याले मामु खेडा का है सीमा स्कूल में पाचवी क्लास तक के बच्चों को पढ़ाती हैं विरो रिपोर्ट आई पिन